Everyone, welcome to cooking with Koustubh channel. आज मैं आपके साथ sweet potato की एक बहुत ही यूनिक सी recipe share करने वाली हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये मैंने हाफ़ के जी sweet potato ले लिया है, शकरकंद जिसे हम बोलते हैं। इसे मैं बॉईल करने के लिए रख दूँगी कुछ इस तरह से कुकर में, आप देख सकते हैं। लगभग दो से तीन सीटी होने देनी है। दो से तीन व्हिसल में ये अच्छे से पक जाते हैं। अब इसे मैं पील कर लूँगी। पील करके इसे मैं अलग से एक प्लेट में रख दूँगी, कुछ इस तरह से आप देख ही सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी recipe है, सबको sweet potato खाना ही चाहिए। ये देखिए, इस तरह से मैंने पूरा पील आउट कर दिया है और अच्छे से इसे हम स्मैश कर लेंगे। अब स्मैश करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे गेहूँ का अपना आटा। वो मैं करीबन एक बाउल ले लूँगी गेहूँ का आटा। इसमें मिक्स करके अच्छे से, बहुत ही फाइन तरीके से अच्छे से आपको मिक्स करना है और एक फ़ाइन डो तैयार करना है। अगर आप उपास के लिए बना रहे हैं तो आप गेहूँ का आटा मत लीजिए, आप इसमें शिंगाड़े का आटा यूज़ कर सकते हैं आप अगर उपास के लिए बना रहे हैं। ये कुछ इस तरह से हम डो तैयार करेंगे। इसमें मैं दो चम्मच ऑयल डाल के इसे अच्छे से और भी थोड़ा सा मैश कर लूँगी। अब इस तरह हम लोग छोटे छोटे जैसे Gulab jamun के लिए हम लोग बॉल्स बनाते हैं, कुछ उस तरह से हमें Gulab jamun के बॉल्स बनाने हैं इसके। बहुत ही अच्छी recipe है, आपके बच्चों को भी पसंद आएगा, आप ज़रूर से ट्राई करें। ये इस तरह से कट करके इजी हो जाता है, तो ये छोटे छोटे से हम लोग Gulab jamun के बॉल्स बना लेंगे। अभी Gulab jamun के लिए लगता है चाशनी, है ना, तो इसलिए हम चलिए चाशनी बनाते हैं। इसमें मैं एक कप पानी ले रही हूँ और उसमें मैं डाल दूँगी लगभग दो कप शुगर। इसे अच्छे से बॉयल होने देंगे हम। Gulab jamun की चाशनी तो जनरली सबको आती ही है बनानी, बस उसी तरह से चाशनी बनानी है हमें। इसमें मैं थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल रही हूँ। बस ये चाशनी तैयार हो चुकी है। अभी मैंने गैस ऑफ कर दिया है। अब हम लेंगे एक कढ़ाई, उसमें तेल, जिसमें हम Gulab jamun के ये बॉल्स फ्राई कर सकें। हाई टू लो फ्लेम में हमें ये फ्राई करना है, क्योंकि ऑलरेडी जो हमारा sweet potato है वो ऑलरेडी बॉइल्ड है।
ठीक है? गोल्डन ब्राउन होने तक कुछ इस तरह से हमें ये फ्राई करना है। फ्राई करने के बाद हम इसे गरम-गरम ही चाशनी में डिप करेंगे, कुछ इस तरह से। इसी तरह से बाकी के भी हम बॉल्स फ्राई कर लेंगे, गोल्डन ब्राउन अच्छे से बिल्कुल, और बस उसे चाशनी में डिप कर देंगे। चाशनी में डिप करके हमें करीबन पाँच मिनट तक रखना पड़ेगा इसको, ताकि चाशनी पूरा Gulab jamun के अंदर घुस सके। ये देखिए, बहुत ही प्यारा सा हमारा sweet potato Gulab jamun तैयार हो चुका है सर्विंग के लिए। बहुत ही यमी बनता है फ्रेंड्स, आप ज़रूर ट्राई करिए। आपके बच्चों को, घर में सबको ये बहुत बहुत पसंद आएगा। Thanks for watching. और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरा channel cooking with Kaustubh subscribe करिए, लाइक करिए, share करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye, see you.